German shepherd एक पॉपुलर dog breed, इंडिया में भी इन dog breed की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो आपको ये pros और कॉन्स इनके ज़रूर जानने चाहिए, जो आपको काफ़ी हेल्पफुल होंगे अगर आपके पास है तो भी और आप एडॉप्ट करने वाले हो तो भी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको German shepherd की डाइट की वीडियो देखनी है तो आप ये देख सकते हो, और अगर आपको प्योरिटी चेक की वीडियो देखनी है तो आप ये देख सकते हो। इसके बाद आगे बढ़ने से पहले एक मिनट निकाल के जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। Pros number one, intelligent and easy to train dog breed. यह एक ऐसी dog breed है जिसको आजकल सभी लोग ज़्यादातर फर्स्ट टाइम ओनर में भी एडॉप्ट कर रहे हैं, इनकी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेके या फिर थोड़ी सी जानकारी लेके। और अगर आपको एक फिटनेस पसंद है, साथ साथ एक्सरसाइज करना पसंद है, तो German shepherd आपके लिए एक अच्छी चॉइस हो सकता है। ये dog breed खुद ही काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं, वॉकिंग पे ले जा सकते हो आप, क्योंकि इनको एक्सप्लोर करना काफ़ी पसंद है, एक्सरसाइज करना भी काफ़ी पसंद है। आता है सेकेंड पॉइंट इंटेलिजेंट का। तो जैसे कि आपको पता होगा कि ये dog breed को आर्मी में यूज़ होता है, के नाइन यूनिट में यूज़ होता है आर्मी के साथ साथ search and rescue mission, drug detection missions, ऐसे कई सारे मिशंस में इन dog breed का यूज़ किया जाता है। और ये सब इसीलिए क्योंकि ये dog breed इतने स्मार्ट्स होते हैं, जो भी आप इन्हें सिखाते हो हार्ड से हार्ड ट्रेनिंग भी ये जल्द से जल्द कर लेते हैं। Number two, long life span. दूसरे dog breed के मुकाबले में इन dog breed की लाइफ स्पेन भी काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर इनको प्रॉपर न्यूट्रिशन, डाइट अच्छे से दिया जाए, वेट के पास रेगुलरली चेकअप के लिए लिया जाए और एक्सरसाइज दी जाए तो इनकी लाइफ स्पेन काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। तो अगर आप एक फैमिली dog breed ढूंढ रहे हो जो कि काफ़ी अच्छा रहे, लॉन्ग टाइम तक रहे आपके साथ, तो German shepherd आपके लिए एक अच्छी चॉइस हो सकता है। Number three, comes in different colours. German shepherd का एक common colour black and tan आपने हर जगह देखा होगा, लेकिन कई सारे लोगों को ये पता ही नहीं कि ये अलग-अलग कलर में अवेलेबल होते हैं। इनके 11 ऑफिशियल कलर्स है जिनमें ये dog breed आपको अवेलेबल होंगे। उसमें से black, white, grey, black and tan, ये सब कलर हम नॉर्मली देखने को मिलते हैं। Next, German shepherd are great hard workers. जैसे कि मैंने पहले बताया कि ये dog breed को आर्मी में यूज़ किया जाता है, अलग-अलग टास्क में यूज़ किया जाता है, वैसे ये dog breed को एज अ थेरेपिस्ट या फिर सर्विस डॉग में भी यूज़ किया जाता है। और अगर ये dog breed को आप घर के काम भी देते हो कोई भी, जैसे कि सॉक्स लेके आना आपके लिए या फिर रिमोट लाना या फिर कोई भी काम देते हो, तो ये उसके लिए हैप्पी होते हैं, उनको करना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है ऐसे work. Next, German shepherd are great protective dogs. German shepherd को एक रीज़न ये भी है कि इनको ज़्यादा लोग एडॉप्ट कर रहे हैं कि ये प्रोटेक्शन में काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। ये अपने ओनर्स की प्रोटेक्शन के लिए और अपने घर में या फिर प्रॉपर्टी की प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी कर सकते हैं। और अगर ये सब आप चाहते हैं कि करे आपका dog breed, तो उसको बचपन से सोशलाइज करना ज़रूरी आ जाता है इसमें। लेकिन ये dog breed के जो बिहेवियर में प्रोटेक्शननेस आती है तो ये जल्द से जल्द सीख लेते हैं ये सब।
Next, German shepherd can adjust in Indian weathers. German shepherd एक ऐसी dog breed है जो इंडिया में एडॉप्ट की जाती है, क्योंकि ये dog breed कोई भी सीज़न में आराम से रह सकती है, जैसे कि ठंडियों में, गर्मियों में और बारिश के सीज़न में भी ये आराम से सर्वाइव कर सकती है। लेकिन सर्वाइव कर सकती है इसका मतलब ये नहीं कि आप उसे बारिश में छोड़ दो या ठंड में रख दो या फिर ज़्यादा ही गर्मी में रख दो, उसके भी थोड़ा सा ख्याल आपको रखना पड़ेगा। Next, German shepherd can live with other childrens and pets. German shepherd दूसरे पेट्स के साथ भी आराम से रह सकती है, लेकिन इस मामले में उसकी थोड़ी सी सोशलाइजेशन करनी पड़ेगी। साथ साथ चिल्ड्रंस की प्रोटेक्शन में भी ये काफ़ी ज़्यादा आगे आते हैं। ये अगर उनके साथ एक बॉन्ड बना लेते हैं तो उनकी प्रोटेक्शन के लिए भी कुछ भी कर सकते हैं। आपके पास German shepherd है तो आपने कौन सी चीज़ें नोटिस की है वो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा टाइम निकाल के इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अभी एक लाइक कर दीजिए। अब बढ़ते हम ड्रॉबैक्स के बारे में, यानी कॉन्स के बारे में। Number one, German shepherds are not for small houses. German shepherd एक मीडियम टू लार्ज साइज़ की dog breed है, इसलिए इन dog breed को फ्रीली मूविंग स्पेस चाहिए होती है और अगर आपका हाउस ज़्यादा ही स्मॉल हो तो ये dog breed वहाँ पे आराम से नहीं रह पाएंगे, क्योंकि एक बार ये बड़े हो जाए तो उनको रहने में भी तकलीफ़ होगी और आपको भी होगी। तो अगर आपके पास मीडियम साइज़ का हाउस है या लार्ज साइज़ का हाउस है तो उसके लिए ये dog breed आराम से कंफर्टेबल है और अच्छे है। Number two, German shepherd are great shedders. German shepherd को देख के आपको पता चल रहा होगा कि इनके जो हेयर्स है वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, इसलिए इनकी जो शेडिंग सीज़न होता है या फिर नॉर्मली भी इनके हेयर्स आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। हालांकि रेगुलर ग्रूमिंग से वो कम हो सकते हैं, लेकिन देखने को तो ज़रूर मिलेंगे। तो आप अगर कोई ऐसे इंसान हो जिनको हेयर्स पसंद नहीं हो घर में सोफे पे, तो आप German shepherd के साथ ना जाए, क्योंकि इनके हेयर्स फॉल तो होगा ही। Number three, German shepherd don't like to live alone. अगर आप ऐसे बिजी ओनर हो जो घर से बाहर ज़्यादातर रहते हो या फिर घर पे ही काम कर रहे हो लेकिन डॉग को टाइम नहीं दे सकते, तो मैं सजेस्ट करूँगा German shepherd के साथ ना जाए। ये डॉग भी डिप्रेशन में जा सकते हैं अगर ये अकेले रहे ज़्यादा समय तक। इन dog breed को कोई ना कोई उनके साथ खेलने के लिए या टाइम स्पेंड करने के लिए चाहिए होता है। तो अगर आप इन dog breed को टाइम नहीं दे सकते, एक्सरसाइज नहीं करा सकते, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी इन्हें भी और आपको भी। Next, keeping busy German shepherd. German shepherd को बिजी रहना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है। अगर आपको ऐसे ही दिख जाए ये घर में इधर उधर, तो वो कुछ ना कुछ चीज़ें लेके उसको काटेंगे या फिर उसे फाड़ देंगे, इस तरह के से हरकतें करेंगे। इसलिए इन dog breed को बिजी रखना काफ़ी ज़रूरी भी है और इनको पसंद भी है, ताकि ये रिलीज़ कर सके उनकी एनर्जी, क्योंकि अगर एनर्जी उनके अंदर ही रहती है तो वो घर में ही कुछ ना कुछ करते रहते हैं। इसलिए इन dog breed को बिजी रहना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है। इसलिए आप चाहे तो उनको टॉय दे सकते हो या फिर कुछ खेलने के लिए दे सकते हो जो इसके साथ वो आराम से अपनी एनर्जी रिलीज़ करके बिजी रह सके।
Next, G S Ds are loud barkers. अगर आप किसी अपार्टमेंट में रहते हो या कोई ऐसी जगह पे रहते हो जहाँ पे लाउड नॉइज़ ज़्यादा लोगों को पसंद नहीं है या फिर नेबर्स को ज़्यादा पसंद नहीं, तो German shepherd आपके लिए एक अच्छी चॉइस नहीं होगी, क्योंकि ये लाउड बार्कर्स होते हैं, कुछ भी सस्पिशियस एक्टिविटी देखते हैं या फिर कोई भी स्ट्रेंजर आसपास से जा रहा होता है, ये तुरंत बार्क करना चालू कर देते हैं और इनका लाउड बार्क होता है, इसके कारण आपको प्रॉब्लम हो सकती है। हालांकि ये काफ़ी अच्छा बात है कि ये बार्क करते किसी को भी देख के, स्ट्रेंजर को भी देख के, लेकिन नेबर को प्रॉब्लम हो सकती है या फिर अपार्टमेंट में रह रहे हो या फिर कोई और पेट है आस आसपास आपके, तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसे बार्किंग करते देखते हुए दूसरे पेट्स भी बार्क करना स्टार्ट कर सकते हैं। G S Ds are not very friendly to others. G S D एक ऐसी dog breed है जिन dog breed को सोशलाइज होने में, किसी और स्ट्रेंजर्स के साथ घुलने मिलने में टाइम लगती है। अनलाइक लैब्राडोर या गोल्डन रिट्रीवर जैसे नहीं है जो स्ट्रेंजर्स के साथ भी जल्दी सोशलाइज हो जाते हैं। ये dog breed को उनके साथ टाइम लगता है सोशलाइज होने में, उन पर यकीन करने में। Next, training important. कई लोग सोच रहे होंगे कि ट्रेनिंग तो बेनिफिशियल पॉइंट में था, लेकिन प्रोज़ में भी आता है, कॉन्स में भी आता है, क्योंकि अगर ट्रेनिंग देते हो तो वो इजीली कर लेता है, लेकिन अगर आप उसे ट्रेनिंग नहीं देते हो तो उसके भी डिसएडवांटेजेस है। ये dog breed ऐसी है जिनको अगर आप ट्रेनिंग अच्छे से ना करो तो अगर आप कहीं बाहर जाओ तो ये आपकी बात नहीं मानेंगे, एग्रेसिव बिहेवियर भी कर सकते हैं ये dog breed. तो एक प्रॉपरली German shepherd आप चाहते हैं तो उन्हें बचपन से ही सोशलाइज़ करें, क्योंकि अगर आप इनकी ट्रेनिंग नहीं करोगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। यही सेम थिंग आती है सोशलाइज में भी, अगर सोशलाइज कराते हो तो हो जाते हैं जल्दी से, लेकिन नहीं कराते हो तो इसके चलते आगे चल के आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए सोशलाइजेशन और ट्रेनिंग इनकी बचपन से ही करें। तो फ्रेंड्स, ये थे German shepherd के pros and cons. आशा करता हूँ आपको काफ़ी कुछ जानने मिला होगा। आपके पास German shepherd है तो इसमें से क्या-क्या बातें होती है आपके साथ ज़रूर से कमेंट करके बताएं। कोई और टॉपिक पे यही वीडियो ऐसी चाहिए pros और कॉन्स वाली तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं, मैं जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूँगा। अभी के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।